C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है सामाजिक विज्ञान के पाठ्थे क्रम के अंतरगत कक्षा साथ की ध्वनी पाठ्थे पुस्तक सामाजिक एवं राजनीतिक जीवन प्रिष्ट 68 एकाई 4 प्रिष्ट 79 संचार माध्यम शिक्षकों के लिए आज संचार माध्यमों और विज्ञापनों की छाप यवाओं के जीवन पर पूरी तरह व्यापत है चाहे उन्होंने इस सचाई पर गंभीरता से घौर करने का प्रियास किया हो यer ना किया हो ये इकाई इस सचाई पर घौर करने के कुछ रास्ते दिखाएगी अध्याय च्छे में मुख्य रूप से संचार माध्यमों का प्रोध्योगी की के साथ और बड़े व्यावसाइक प्रतिष्ठानों के साथ संबंध समझाने पर जोर है ये अध्याय दिखाता है कि कैसे किसी मुद्दे के महत्व या उसकी महत्व हीनता को लेकर हम जो धारणाएं बनाते हैं वे संचार माध्यमों से प्रभावित होती हैं जो वास्तम में उनका एजिंडा होता है ये अध्याय संचार माध्यमों के व्यापक प्रभावों से हमें परिचित कराता है और हमारे जीवन से इन मुद्दों को जोड़ने का प्रयास करता है अध्याय के अंत में हमारी ये अपेक्षा होगी कि विद्यार्थी ये पहचानने लगें कि बड़े व्यावसाइक प्रतिष्ठानों की संचार माध्यमों में च्छा रही खबरों को तैय करने में क्या भूमिका होती है कौन सी खबरें चुनी जा रही है और प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष तोर पर उनके जरिए क्या संदेश दिये जा रहे है हम दो कालपने खबरों के जरिये दिखाएंगे कि किसी भी घटना या मामले की खबर का बहुदा सिर्फ एक स्वरूप नहीं होता है हम अपेक्षा रखते हैं कि विद्यारती इस बात को समझते हुए वे एक शमताएं विकसित करेंगे जो उन्हें अखबार ये टेलिविजन की किसी भी रिपोर्ट का विशलेशन करने के योगे बनाएंगी और वे ये समझ सकेंगे कि खबर में दी जा रही और नहीं दी जा रही जानकारी वा दृष्टिकॉन के पीछे क्या तर्क हो सकता है इन मुद्दों की समझ मजबूत बनाने के लिए वास्तविक विज्यापनों के उदाहरन लिए जाने चाहिए और उनसे वैसे ही प्रश्णों की मदद लेकर जाँच की जाने चाहिए जैसे अध्याय में दिये गए हैं अंत में ये अध्याय अपनी विशय वस्तु का लोगतंत्र के विचार के साथ संबंध स्थापित करता है स्थानिय संचार मध्यमों वा सामाजिक विज्यापनों के विकल्प रखते हुए ये अध्याय इस बात पर जोर देता है कि मुख्यधारा में उन्हीं लोगों की बातों को ज्यादा महत्व वस्थान मिलता है जो सामाजिक ववित्य संसाधनों के धनी है इस पहलू पर बल देने के लिए कक्षा में स्थानिय संचार माध्यमों की खबरों के उधारणों पर चर्छा की जा सकती है और बच्चों के साथ ये प्रश्ण भी उठाए जा सकता है कि विज्यापनों के प्रभाव से स्थानी स्थर पर बनने वाली, बिखने वाली वा पसंद की जाने वाली चीजों को लेकर क्या परिवर्तन आने लगे हैं अध्याए छे, प्रिष्ट सत्तर से उनासी तक प्रिष्ट सत्तर यहाँ कुछ चित्र दिये हुए हैं, जिनमें संचार के माध्यम दर्शाए गए हैं शीर्शक, संचार माध्यमों को समझना टेलेविजिन पर आपका पसंदीदा प्रग्राम कौन सा है? रेडियो पर आपको क्या सुनने अच्छा लगता है? प्रायह, आप कौन से अखबार या पत्रिकाएं पढ़ते हैं? क्या आप इंटरनेट पर सर्फिंग करते हैं? आपको उसमें सबसे उपयोगी क्या लगता है? क्या आप उस एक शब्द को जानते हैं? जो प्रायह सामुहिक रूप से रेडियो, टीवी, अखबार, इंटरनेट और संचार के अन्ने साधनों के लिए प्रयोग मिलाए जाता है? ये शब्द है मीडिया इस पार्ट में आप मीडिया यानि संचार माध्यमों के बारे में विस्तार से जानेंगे आप जानेंगे कि ये कैसे काम करता है? और कैसे हमारे प्रतिदिन के जीवन को प्रभावित करता है? क्या आप किसी एक ऐसी चीज़ को याद कर सकते हैं? जो आपने इस सप्ताह संचार माध्यमों से सीखी हो? प्रिष्ट 71 स्थानी मेले की दुकान से लेकर टीवी के कारिक्रम तक जो आप देखते हैं इन सब को संचार माध्यम यानि मीडिया कहा जा सकता है मीडिया अंग्रेजी के मीडियम शब्द का बहवचन है और इसका तादपर उन विभिन्य तरीकों से है जिनके दौरा हम समाज में विचारों का आदायन प्रदायन करते हैं मीडियम का अर्थ है माध्यम चूंकि मीडिया का संदर्भ संचार माध्यमों से है इसलिए हर चीज जैसे फोन पर बात करने से लेकर टीवी पर शाम के समाचार सुनने तक को मीडिया कहा जा सकता है टीवी रेडियो और अखबार संचार माध्यमों के ऐसे रूप हैं जिनकी पहुच लाखों लोगों तक है देश और विदेश के जनसमू तक है इसलिए इन्हें जन संचार माध्यम या मास मीडिया कहते हैं प्रिष्ट सत्तर पर दिये गए कुलाज में से संचार माध्यमों के चे अलग-अलग प्रकारों को छाटिये आपके लिए संभवता संचार माध्यमों के बिना अपने जीवन की कल्पना करना भी कठिन होगा लेकिन केबल टीवी और इंटरनेट के विस्तरित उपयोग हाल ही में शुरू हुए है इन्हें प्रचलन में आए अभी बीस वर्ष भी नहीं हुए है जन संचार माध्यमों के लिए प्रयोग में आने वाली प्रवध्योगी की निरंतर बदलती रहती है अखबार, टेलिविजन और रेडियो लाखों लोगों तक पहुँच सकते हैं च्योंकि इन में एक विशिष्ट प्रकार की तकनीक का उपयोग किया जाता है हम अखबारों और पत्रिकाओं की छपे हुए माध्यम के रूप में और टीवी तथा रेडियो की इलेक्ट्रोनिक माध्यम के रूप में भी चर्चा करते हैं आपके विचार में समचार पत्रों को छपे हुए माध्यम क्यों कहा जाता है आगे आपको पता चलेगा कि ये नाम संचार माध्यमों द्वारा प्रयोग में लाई जा रही तक्नीक से संबंधित है यहाँ एक और चित्र दिया गया है उस चित्र से आपको पता चलेगा कि पिछले सालों में जन संचार माध्यमों के इस्थेमाल में लाई जा रही तक्नीक किस प्रकार बदली है और आज भी बदलती जा रही है तकनीक और मशीनों को बदल कर अत्याधुनिक बनाने से संचार माध्यमों को अधिक लोगों तक पहुँचने में मदद मिलती है इससे ध्वानी और चित्रों की गुणवत्ता में सुधार आता है लेकिन तकनीक इससे भी अधिक कुछ करती है यह हमारे जीवन के बारे में सोचने के ढंग में परिवर्तन लाती है उदाहरन के लिए आज हमारे लिए टेलिविजन के बिना जीवन की कलपना करना कठिन है यहाँ एक चित्र दिया हुआ है एक चित्रकार की नजन में बाइबल के पहले पन्ने की छपाई करते हुए गुटेन बाग अपने परिवार के बड़े लोगों से पूछे कि जब टीवी नहीं था तब वे रेडियो पर क्या सुनते थे उनसे पूछे कि आपके खित्र में पहले पहल टीवी कब आया था तीन चीजों की सूची बिनाईए जो संसार के किनी अन्य भागों से संबंदित हैं जिनके बारे में आपने टेलिवीजिन पर देख कर जाना है प्रिश्ट बहत्तर टेलिवीजिन के खारण हम अपने आपको विश्व समाज का एक सदस समझने लगे हैं टेलिवीजिन में प्रदरश्वित चित्र, सेटिलाइट और केबल के विस्तरित जाल के माध्यम से अत्यंत सुदूर देशों तक पहुँचाए जाते हैं इसके कारण हम संसार के अन्य भागों के समझार और मनुरंजक कारिकरम देख पाते हैं आप टीवी पर जो काटून देखते हैं वे अधिकांश्ता जापान या सयूगत राज अमेरिका के होते हैं अब हम चिन्नेई या जमू में बैठ कर अमेरिका में फ्लोरिडा के समुद्री तूफान की छवियों को देख सकते हैं टेलविजन ने दुनिया को बहुत पास ला दिया है यहाँ एक चित्र है 1940 के दशक में इलेक्ट्रोनिक टाइप रैटर के आजाने से पत्रकारिता के दुनिया में एक बड़ा बदलाव आया शीरशक संचार के माध्यम और धन जन संचार दोरा उपयोग में लाई जाने वाली विबिन तक्नीकें अत्यंत खर्चीली है जरा टीवी स्टूडियो के बारे में सोचिए यहाँ पर समचार वाचक बैठता है इसमें लाइटें, कैमरे, ध्वने रिकॉर्ड करने के यंत्र संप्रेशन के लिए सेटलाइट आ दी है इन सभी का मूड ले बहुत अधिक है समचार के स्टूडियो में केवल समचार वाचक को ही वेतन नहीं दिया जाता बलके और बहुत सारे लोग हैं जो प्रसारण में सहयक होते हैं इसमें वे लोग सम्मिलित हैं जो कैमरे वा प्रकाश की विवस्था करते हैं जैसा के आपने अभी अभी जाना संचार माध्यम निरंतर बदलते रहते हैं इसलिए नवीन तम तकनिक जुटाने पर भी बहुत धन व्याय होता है इन खर्चों के कारण जन संचार माध्यमों को अपना काम करने के लिए बहुत अधिक धन की आवश्यक्ता होती है पर नाम तह अधिकांश टीवी चैनल और समाचार पत्र किसी बड़े व्यापारिक प्रतिष्ठान का भाग होते हैं यहाँ एक्चित्र और है ये यंत्र टेलिवाइजर टेलिविजन का प्रारमभिक रूप था अपने इस आविशकार के सामने बैठे हैं जौन एल बैर्ड इस यंत्र के द्वारा उन्होंने रॉयल इंस्टिटूट की समक्ष अपने आविशकार का प्रदर्शन किया था अपने प्रिय टीवी कारिकरम के दोरान विज्ञापित होने वाली तीन चीजों की सूची बनाईए एक समाचार पत्र लीजिए और उसमें दिये गए विज्ञापनों की संख्या गिनिये कुछ लोग कहते हैं कि समाचार पत्रों में बहुत अधिक विज्ञापन होते हैं क्या आप सोचते हैं कि ये बात सही है यदि हाँ तो क्यों जन संचार माध्यम लगतार धन कमाने के विभिन तरीकों के बारे में सोचते रहते हैं एक तरीका जिसके दोरा जन संचार माध्यम धन अर्जित करते हैं विभिन वस्तूओं के विज्ञापन का है जैसे कारें, चॉकलेट, कपड़े, मुबाइल फोन आदे आपने ध्यान दिया होगा कि अपने प्रिय टेलिविजन का रिक्रम को देखते हुए आपको ऐसे अनेक विज्ञापन देखने पड़ते हैं टेलिविजन पर क्रिकेट का मैच देखते हुए भी हर उबर के बाद बार बार वही विज्ञापन दिखाए जाते हैं इस तरहें प्रायहा बार-बार आप उनी छवियों को देखते हैं जैसा के आप आगे सुनेंगे प्रिष्ट तेहत्तर विज्यापनों की बार-बार आवर्ति इस आशा से की जाती है कि आप बाहर जाकर विज्यापित वस्तु खरीदेंगे यह एक चित्र है जिसमें टीवी चैनल का कंट्रोल रूम दिखाए गया है एक टीवी चैनल में दस सेकिंड के लिए विज्यापत देने का मूल्य उसकी लोकप्रिता और समय के आधार पर एक हजार रुपए से एक लाख रुपए की बीच पड़ता है शीर्शक, संचार माध्यम और लोकतंत्र लोकतंत्र में देश और संसार के बारे में समाचार देने और उनमें होने वाले घटनाओं पर चर्चा करने में संचार माध्यमों की भूमिका अत्यंत महत्वपूर्ण है उदाहरन के लिए संचार माध्यमों से नागरिक जान सकते हैं कि सरकार किस प्रकार काम कर रही है यदि लोग चाहें तो इन समाचारों के आधार पर कारेवाई भी कर सकते हैं ऐसा वे संबंधित मंत्री को पत्र लिखकर सार्वजनिक विरूध आयूजित करके हस्ताक्षरा भ्यान आदी चलाकर सरकार से पुनह उसके कारेगरम पर विचार करने का आगरह करके कर सकते हैं जानकारी देने के संबंध में संचार माध्यम की महतवपून भूमिका को देखते हुए ये आवशक है कि जानकारी संतुलित होनी चाहिए आईए आगे दिये गए एक ही समाचार के दो भिन रूपों को सुनें और समझें कि संतुलित संचार माध्यम का क्या तात पर रहे है यहाँ एक चित्र है इसमें बहुत सारी मैकजेन्स दिखाई गई है अलग अलग पाठकों की पसंद को देखते हुए छपाई वाले माध्यम कई तरहें की जानकारियां उपलब्ध कराते हैं प्रिष्ट चोहत्तर शीरशक निउस आफ इंडिया की रिपोर्ट प्रदूशन फेलाने वाले कारखानों पर बज्रपाद कारखानों के मालिकों और मजदूरों के हिंसात्मक विरोध ने आज शेहर की गतिविधियों को रोक कर लग दिया सडकों पर बहानों के विशाल जाम लगने के कारण लोग समय से अपने काम पर नहीं पहुंच सके कारखाना मालिक और मजदूर सरकार के प्रदूशन फैलाने वाली एकाईउं को बंद करने के निर्णे का विरोध कर रहे हैं यद्यपी सरकार ने ये निर्णे कुछ जल्दबाजी में लिया है परंतो विरोधियों को काफी समय से ये पता था कि उनकी एकाईईआ गेर गेर गानुनी है उन एकाईईओं के बंध होने से शेहर में प्रदूशन का स्थर काफी कम हो जाएगा शेहर के गनमान नागरिक श्री जेन ने कहा हमारा शेहर भारत के नय व्यावसाई केंदर के रूप में स्थापित होता जा रहा है इसके साथ साथ ये भी आवशक है कि शहर साफ और हरा भरा रहे प्रदूशन पहलाने वाले कारखानों को हटाए जाना चाहिए विरोध करने के स्थान पर कारखानों के मालकों वा कामगारों को पुनर स्थापन का प्रस्ताव स्वीकार कर लेना चाहिए इंडिया डेली की रिपॉर्ट कारखानों के बंध होने से घोर अशानती डेली नियू सर्विस शहर के आवासी एक शेतर में एक लाग कारखानों का बंध होना एक गंभीर समस्या का रूप ले सकता है सोमवार को हजारों कारखाना मालिक व कामगार कारखाना बंदी पर अपना कड़ा विरोध जताने के लिए सड़कों पर उतर आए उन्होंने कहा कि इस से उनकी रोजी रोटी छिन जाएगी उनका कहना है कि गलती नगर निगम की है क्योंकि वो आवासी एक शेतरों में लगाधार नए कारखाने लगाने के लाइसंस देता रहा उन्होंने ये भी कहा कि उनके पुनरस्थापन के लिए परियाब तो प्रयातन नहीं किये गए कारखानों के मालकों वा मजदूरों ने कारखाने बंद करवाने के विरोध में शेहर में एक दिन का बंद प्रस्थावित किया है एक कारखाने के मालक श्रीश शर्मा ने कहा सरकार कहती है कि उसने हमारे पुनर स्थापन के लिए बहुत कार रिकिये है तेकिन जिस प्रकार के क्षित्र वो हमें दे रही है वहां किसी प्रकार की सुविधाय नहीं है और पिछले पांच वर्षों में वहां कोई विकास कार्ण नहीं हुआ है क्या दोनों समाचार पत्रों में दिया गया विवरन एक जैसा है? आपके विचार से इन में क्या-क्या समानताएं और अंतर हैं यदि आप News of India में दिया गया विवरन पढ़ेंगे तो इस मुद्दे के बारे में क्या सोचेंगे वास्तविक्ता तो ये है कि यदि आप इन में से केवल एक समाचार पत्र पढ़ेंगे तो विशे का एक ही पक्ष जान पाएंगे यदि आपने News of India पढ़ा होता तो आपको विरोजियों की बातें वेर्थ उत्पात लगती उनका यातायात व्यवस्था में बाधा उत्पन करना और अपने कारखाने से शेहर में प्रदूशन फैलाते रहना आपके मन में उनकी बुरी छवे अंकित करता है दूसरी ओर जदि आपने इंडिया डेली पढ़ा होता तो आप जानते कि कारखाने बंद होने पर बहुत से लोग अपनी रोजी रोटी खो देंगे जोके पुनरस्थापन के प्रयास अपरयाप्त हैं इन दोनों में से एक भी विवरण संतुलित नहीं है संतुलित रिपोर्ट वो होती है जिसमें किसी भी विशे पर हर दृष्टि कौन से चर्चा की जाती है फिर पाठकों को स्वयम अपनी राय बनाने के लिए स्वतंत्र छोड़ दिया जाता है संतुलित रिपोर्ट लिख पना संचार माध्यमों के स्वतंत्र होने पर निर्भर करता है स्वतंत्र संचार माध्यमों से तातपर ये है कि उनके द्वारा दिये जाने वाले समाचरों को कोई भी नियंत्रित या प्रभावित न करे समचार के विवरन देने में कोई भी उन्हें निर्देशित न करे कि उसमें क्या सम्मिलित किया जाना है और क्या नहीं लोकतंत्र में स्वतंत्र संचार माध्यमों का होना अत्यंत मात्पूर्ण है प्रिष्ट 75 जैसा के आपने जाना संचार माध्यमों द्वारा प्रदान की गई जानकारी के आधार पर ही, हम नागरीकों के रूप में कारिवाई करते हैं. इसलिए ये आवश्यक है कि ये जानकारी विश्वसनिय और तटस्त हो। तत्थे तो ये है कि संचार माध्यम स्वतंत्र नहीं है, इसके मुख्यतह दो कारण है, पहला कारण है सरकार का उनपर नियंत्रन, जब सरकार समचार के किसी अंश, फिल्म के किसी द्रिश या गीत की किसी अभिव्यक्ति को जन समुदाय तक पहुँचने से प्रतिबंधित कर तो इसे सेंसर्शिप कहा जाता है। भारत के इतिहास में ऐसे समय भी आये हैं जब सरकार ने संचार माध्यों के ऊपर सेंसर लगाया। से दिखाए गए समाचारों में पूरी तरह ऐसा नहीं करती है। सरकार द्वारा सेंसर्शिप नहुने पर भी आजकल अधिकांश समाचार पत्र संतुलित विवरन देने में असफल रहते हैं। शिर्शक, टीवी हमारे साथ क्या करता है? और हम टीवी के साथ क्या कर सकते हैं? बहुत से घरों में अधिकांश समय टीवी चलता ही रहता है. हमारे चारों और की दुनिया के बारे में हमारे बहुत से विचार जो कुछ हम टीवी पर देखते हैं, उसी से बनते हैं. ये दुनिया को देखने वाली एक खिड़की की तरह है आपके विचार में ये हमें कैसे प्रभावित करता है टीवी में अनेक प्रकार के कारिग्रम है साज भी कभी बहुत ही जैसे पारिवारिक, धारवाहिक खेल कारिग्रम जैसे कौन बनेगा करोड़ पती वास्तफिक जीवन को दर्शाने वाले कारिग्रम जैसे पेक बॉस, समाचार, खेल और कार्टू ना दे हर कारिग्रम के पहले बीच में और अन्त में विज्यापन होते हैं जोकि टीवी का समय बहुत महंगा होता है इसलिए केवल वे ही कारिग्रम दिखाये जाते हैं जो अधिक तम दर्शकों को आकर शित कर सके आपके विचार में ऐसे कौन से कारिग्रम हो सकते हैं उन चीजों के बारे में सूचे जो टीवी पर दिखाये जाती है या नहीं दिखाये जाती टीवी हमें अमीरों के जीवन के बारे में अधिक दिखाता है या गरीबों के हमें ये सोचने की जरूरत है कि टीवी का हम पर क्या प्रभाव पड़ता है ये दुनिया के बारे में हमारे द्रिष्टिकों, हमारे विश्वासों, हमारे रुख और मुल्यों को कैसे बनाता है हमें ये समझने की जरूरत है कि ये हमें संसार का अधूरा द्रिष्ट ही दिखाता है अपनी पसंद के कारक्रमों का आनंद लेते हुए भी हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि टीवी के परदे से हट कर भी एक उत्सुकता भरा बड़ा संसार है दुनिया में ऐसा बहुत कुछ हो रहा है जिसकी और टीवी ध्यान नहीं देता है फिल्म स्ठारों, सुप्रसिध व्यक्तियों और धनाड जीवन शैलियों से परे भी ऐसा संसार है जहां हम सब को पहुचना चाहिए और विभिन प्रकार से अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करनी चाहिए हमें ऐसा सजग दर्शक बनना चाहिए जो कारिग्रमों का आनन्द भी ले और देखे गए और सुने गए प्रसंगों पर प्रश्ण भी उठाए प्रिष्ट छे अत्तर समचार पत्र संतुलित विबरन देने में असफल रहते हैं इसके कारण बहुत जटिल है संचार माध्यमों के विशय में शोध करने वाले लोगों का कहना है कि ऐसा इसलिए है क्योंकि संचार माध्यमों पर व्यापारिक प्रतिष्ठानों का नियंत्रण है कई बार किसी विवरन के एक पक्ष पर ही ध्यान के इंद्रित कराना इनके हित में होता है संचार माध्यमों द्वारा निरंतर धन की आवशकता और उसके लिए विज्यापनों पर निर्भरता के कारण भी उन लोगों के विरोध में लिखना कठिन हो जाता है जो विज्यापन देते हैं इसलिए व्यापार से गहन जुडाव होने के कारण अब संचार माध्यमों को स्वतंतर नहीं समझा जाता किन घटनाओं पर ध्यान केंद्रित किया जाए इसमें भी संचार माध्यमों की महत्वपुन भूमिका होती है और इसी के अधार पर वो ये तै कर देते हैं कि क्या समचार में दिये जाने योग्या है उदारन के लिए आपके विद्याले के वार्शी कोट सब की खबर शायद समचार में दिये जाने योग्या नहीं होगी लेकिन यदि कोई प्रसिद्ध अभिनेता उसमें मुख्य अतिथी के रूप में आमंत्रित हो तो संचार माध्यमों की रुची इसे समाचारों में सम्मिलित करने की हो सकती है कुछ खास विश्यों पर ध्यान के अंद्रित करके संचार माध्यम हमारे विचारों, भावनाओं और कारियों को प्रभावित करता है और हमारा ध्यान उन मुद्दों की ओर आकरशित करते है हमारे जीवन पर महत्वपून प्रभाव ड़लने और हमारे विचारों को निर्मित करने में मुख्य भूमिका होने के कारण ही प्राया ये कहा जाता है कि संचार माध्यम ही हमारा मसौधा या एजिंडा तै करते हैं अभी हाली में संचार माध्यमों ने कोला पेयों में कीट नाशकों का स्तर खत्रे के स्तर तक बड़े हुए होने की ओर हमारा ध्यान आकरशित किया था उन्होंने कीट नाशकों के अत्यधिक मात्रा में होने की रिपोर्ट प्रकाशित की थी और इस तरह हमें कोला पेयों को अंतराष्टिय गुणवत्ता वस्वरक्षा मापदंडों के अनुसार नियमत रूप से नियंतरत करने की आवशक्ता महसूस कराई यहां एक्चित्र है इसमें विभिन पेपदार दर्शाए गए हैं लिखा है डाउन टू अर्थ, साफ्ट ड्रिंक्स, हाट टूथ, प्रिष्ट सतहत्तर उन्होंने सरकार के दबाव के बावजूद निडरता पूर्वक घोशना की कि कूला पीना सुरक्षत नहीं है इस व्रतान्त को पेश करके संचार मध्यमों ने निश्चित रूप से हमारा ध्यान ऐसे विशय पर केंद्रित करने की कोशिश की है जिस पर यदि उनको रिपोर्ट ना आती तो हमारा ध्यान भी न आ जाता कई बार ऐसी घटाएं हो जाती हैं जब संचार मध्यम उन विशयों पर हमारा ध्यान केंद्रित कराने में असफल रहते हैं जो हमारे जीवन के लिए महतवपूर्ण है उदाहरन के लिए पीने का पानी हमारे देश की एक बड़ी समस्या है प्रतिवर्ष हजारों लोग कश्ट सहते हैं और मर जाते हैं क्योंकि उन्हें पीने के लिए सुरक्षित पानी नहीं मिलता फिर भी संचार माध्यम हमें इस विशय पर बहुत ही कम चर्चा करते हुए दिखते हैं एक सुविख्यात भारतिय पत्रकार ने लिखा है कि कैसे वस्त्रों को नया रूपाकार देने वाले डिजाइनरों ने फैशन वीक में धन्वानों के समक्ष अपने नय वस्त्र प्रदर्शित करके सभी समाचार पत्रों के मुख्य प्रष्ट पर स्थान पा लिया जबके उसी सप्ता है मुंबई में अनेक जोपड़ पत्टियों को गिरा दिया गया पर किसी ने इस पर जरा सा भी ध्यान नहीं दिया एक चित्र है इसमें फैशन शो हो रहा है संचार माध्यमों में फैशन शो बहुत लोकप्रिये हुए है संचार माध्यमों के द्वरा एजंडा तै करते हुए जोपड़ पट्टियों के स्थान पर फैशन वीक की खवर देने से क्या नतीजा निकलता है क्या आप किसी ऐसे विशे के बारे में जानते हैं जो आपको इसलिए महत्वपूर्ण नहीं लगा क्योंकि संचार माध्यमों में उसे दिखाये नहीं गया था यहां एक चित्र है इसमें एक महिला समाचार पत्र पढ़ रही है और पीछे एक महिला बैठी है उसकी गुद में एक बच्चा है शीरशक स्थानिय संचार माध्यम ये जानकर कि संचार मध्यम उन छोटे-छोटे मुद्दों में रूची नहीं लेंगे जिनका संबंध सालहरण लोगों और उनके जीवन से है इसलिए कई स्थानिय समुह स्वयम अपना संचार मध्यम प्रारंब करने के लिए आगे आए कई लोग सामुही के रेडियो दौरा किसानों को विबिन फसलों के मूले के बारे में बताते हैं और उन्हें बीज तथा और वर्कों के प्रीयोग के बारे में परामर्श देते हैं कुछ अन्य लोग काफी सस्ते और आसानी से मिल जाने वाले वीडियो कैमरे इस्तिबाल करके विबन निर्धन समाजों के वास्तविक जीवन की स्थितियों पर डॉक्मेंटरी फिल्म बनाते हैं और कभी कभी तो इन खरीबों को ही फिल्म बनाने के लिए कैमरे और टेक्निकी ग्यान का प्रेशिक्शन भी देते हैं दूसरा उदाहरन खबर लहरिया नामा के समाचार पत्र है जो उत्तर प्रदेश के चित्रकूड जिले की आठ दलित महिलाओं द्वारा हर पंद्रे दिन में निकाला जाता है स्थानी बुंदेली भाषा में लिखित इस आठ प्रिष्ट के समाचार पत्र में दलितों से संबंधित विश्यों, स्त्रियों के प्रति हिंसा और राजनेतिक प्रष्टाचार से संबंधित रिपोर्ट होती है इस समाचार पत्र के पाठक हैं किसान, दुकांदार, पंचायत के सदस्य, स्कूल के शिक्षक और वे महिलाएं जिन्होंने अभी हाल में ही पढ़ना लिखना सीखा है प्रिष्ट 78 प्रजात अंतर के नागरिक के रूप में हमारे जीवन में संचार माध्यम बहुत महत्वपून भूमी का निभाते हैं क्योंकि संचार माध्यमों के द्वारा ही हम सरकार के कामों से संबंधित विश्यों के बारे में सुनते हैं संचार माध्यम निश्चित करते हैं कि किन बातों पर ध्यान केंदृत किया जाना है और इस तरह वो एजिंडा निश्चित कर देते हैं यदि कभी सरकार चाहे तो संचार माध्यम को किसी घटना की खबर छापने से रोक सकती है इसे censorship कहा जाता है आजकल संचार माध्यम और व्यापार का घनिष्ट संबंध होने से प्रायह संतुलित रिपोर्ट का प्रकाश में आना कठिन है इसे ध्यान में रखते हुए हमारे लिए ये सजगता महत्वपूर्ण है कि समाचारों से प्राप्त तथ्यात्मक जानकारी भी प्रायह पूर्ण नहीं होती है और एक पक्षी हो सकती है आता हमें समाचार के विशलेशन के लिए निम्नलिखित प्रश्ण पूछने चाहिए इस रिपोर्ट से मुझे कौनसी जानकारी मिल रही है? कौनसी आवश्चक जानकारी नहीं दी जा रही है? ये लेक किसके दृष्टिकोन से लिखा गया है? किसका दृष्टिकोन और क्यों हूँ? यहां रेल्वे फाटक का एक द्रिश्य है, जहां कुछ गाडियां और एक मोटोसाइकल खड़ी है, रेल्वे लेवल क्रोसिंग पर सतरक्ता ही संडक्षा का आधार, उत्तर रेल्वे, शीर्शक सामाजिक विज्यापन, सरकार्वा निजी संस्थाएं ऐसे व असारण हो सके, यह सामाजिक विज्यापन कहलाते हैं, यहां असुरक्षित रेल्वे क्रोसिंग को पार करने से संबंधित सामाजिक विज्यापन प्रस्तुत है, प्रिश्ट 89, अभ्यास, एक, प्रजातंत्र में संचार माध्यम किस प्रकार महत्वपूर्ण भूमी का इस रेखा चितर से आप संचार माध्यम और बड़े वियापार के परसपर संबंध के बारे में क्या समझ पा रहे हैं, चितर में बड़े वियापारिक प्रतिश्टान, कुछ रेडियो, टीवी, समाचार पत्र के मालिक हैं, अपने उत्पादों का विज्यापन देते हैं, लोग संचार माध्यमों में देखकर उत्पाद खरीदते हैं, तो पैसा वापिस उन्हीं वियापारिक प्रतिश्टानों को जाता है, संचार माध्यम, विज्यापनों से उत्पादों को बढ़ावा मिलता है, पाठक, दर्शक, श्रोता, तीन, आप पढ़ चुके हैं, इस संचार माध्यम किस प्रकार एजेंट है बनाते हैं, इनका प्रजातंत्र में क्या प्रभाव पढ़ता है, अपने विचारों के पक्ष में दो उदाहरन दीजिए, चार, कक्षा परियोजना के रूप में समाचारों में से कोई एक शिर्षक चुनकर उस पर ध्यान केंद्रित कीजिए, और अन्य समाचार पत्रों में से उससे संबंधित विवरण चाटिए, दूरदर्शन समाचार पर भी इस विशा पर प्रसारित सामगरी देखिए, दो समाचार पत्रों के विवरण की तुलना करके, उनमें समानता और भिन्नता की रिपोर्ट लिखिए, ये प्रशन पूछना साहिक हो सकता है, क, इस लेख में क्या जानकारी दी जा रही है, क, कौन सी जानकारी इसमें छोड़ दी गई है, ग, ये लेख किसके द्रिश्टिकोन को ध्यान में रख कर लिखा गया है, ग, किसके द्रिश्टिकोन को छोड़ दिया गया है, और क्यों, पांच, विज्यापनों के प्रकार के बारे में अखेले, जोडी या समू में प्रोजेक्ट बनाए कुछ उत्पादों के बारे में वानेजिक विज्ञापन एवं सार्वजनिक स्वास्थ, सडक सुरक्षा, जल्वा उर्जा को बचाने की जरूरत सामाजिक विज्ञापन बनाए शब्द संकलन, प्रकाशित इससे तातपर समाचार रिपोर्टों, लेखों, साक्षातकार विवरण आदी से है, जिन्हें समाचार पत्रों, पत्रिकाओं और पुस्तकों में छापा जाता है, जिससे उन्हें बहुत अधिक लोग पढ़ सकें सेंसर्शिप इसका तातपर सरकार की उस शक्त या अधिकार से है, जिसके अंतरगत सरकार कुछ विवरण प्रकाशित करने या प्रदर्शित करने पर रोक लगा सकती है प्रसारण इस पाठ में इस शब्द का प्रयोग टीवी अत्वा रेडियो के कारिक्रमों के संबंध में हुआ है, जिनको बहुत बड़े क्षेत्र में प्रेशित किया जाता है सार्वजनिक विरोध इसमें विशाल संख्या में लोग एक जुठ होकर किसी विशे पर खुले रूप में अपना विरोध प्रकट करते हैं ये प्रया रेली आयोजन, हस्ताक्षर अभियान तथा सड़कों को अवरुध करके किया जाता है इसी के साद नो अध्यायों की इस पुस्तक का अध्याय च्छे यहां समाप्थ हुआ वाचक नीरच्छर्म सामाजिक एवं राजनितिक जीवन अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनी पाठ्थे पुस्तक तक्नीकी नियंत्रन बटी लैंग लिंग्डो तक्नीकी सहायक विकास सांगवान निर्माण सहयोग मिनाक्षी कुक्रेती निर्माण एवं निर्देशन वंधना अरिमर्दन तथा प्रस्तुती CIET NCERT नई दिल्ली भारत